हेलो दोस्तों, मैं सुनीता वर्मा और आप देख रहे हैं क्वाइट Innovative Meals. अभी तक आपने प्याज के पकौड़े खाए होंगे, आलू के पकौड़े खाए होंगे, पालक के पकौड़े खाए होंगे और भी कई तरह के पकौड़े खाए होंगे। आज हम बिल्कुल नए तरीके के पकौड़े बनाने जा रहे हैं और उसके साथ बनाएंगे हम गर्मा गर्म चाय, जो कि पकौड़ों के साथ बहुत सही जाएगी। और मौसम भी बहुत अच्छा चल रहा है और पकौड़े और चाय मिल जाए तो मजा ही आ जाता है। तो आज हम बनाएंगे सोया के पकौड़े, जो बहुत ही टेस्टी बनने वाले हैं और बहुत ही करारे बनने वाले हैं। तो गर्मा गर्म चाय के साथ पकौड़े की ये रेसिपी आपको पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं सोया के पकौड़े।
देखिए, ये दस मिनट पहले मैंने गर्म पानी में सोयाबीन भिगो दी थी। ये फूल कर बहुत ही अच्छे से तैयार हो गई है। अब देखिए हम इसको ऐसे निचो देंगे और निचो के कम से कम दो से तीन पानी में अच्छे से धो लेंगे। तो ऐसे निचोने से क्या होगा, इसकी सारी गंदगी निकल जाएगी। तो देखिए नीचे का पानी येलो येलो हो गया है, इसे फेंक देना है और ऐसे ही दो से तीन पानी में हम अच्छे से धो लेंगे इन, इन सोयाबीन को। तो ये देखिए मैंने धो के ले लिए हैं। अब चलिए इस पे जो मसाला डालेंगे वो तैयार कर लेते हैं। तो एक मिक्सी के जार में मैंने ये पाँच से छः लहसुन की कलियाँ डाल ली हैं। ये हरी मिर्च, हरी मिर्च आप अपने हिसाब से रखिएगा, जैसा भी तीखा पसंद करते हैं। आधा प्याज मैंने डाल दिया है, या एक छोटा प्याज और छोटा अदरक का टुकड़ा डाल के लिड लगा के अच्छे से हम इसे पीसेंगे। पीसना बहुत महीन नहीं है, बिल्कुल दरदरा सा पीस लीजिए, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और लहसुन का टेस्ट ही इस पकौड़ों में बहुत ही अच्छा आता है। तो देखिए कुछ इस तरह का मैंने पीस लिया है। अब इन सोयाबीन के ऊपर हम इस जो मैंने ये हरी मिर्च अदरक पीस के रखा हुआ है ये डाल देंगे। आप चाहो तो प्याज ज़्यादा भी डाल सकते हो, लेकिन मैं थोड़ा सा ही डाल रही हूँ कि हल्का सा एक स्मेल और टेस्ट प्याज की आ जाए बस। हम इसके ऊपर सबसे पहले बेसन डालेंगे। बेसन से क्या होगा, ये करारे हो जाएंगे और एक बेसन का जो टेस्ट होता है पकौड़ों में वो आ जाएगा और बहुत ही अच्छा लगेगा। तो बस चार चम्मच डालना है, ज़्यादा नहीं डालेंगे हम बेसन। इसके बाद आपके पास अगर कॉर्नफ्लोर पड़ा है तो आप वो डाल सकते हो, या फिर आपके पास अरारोट हो तो वो डाल दीजिए। इससे क्या होगा, ये बहुत ही करारे बनकर तैयार होंगे। तो चार चम्मच ही ऐड करना है इसके ऊपर और बस बहुत ही अच्छे करारे करारे बनेंगे ये सोया के पकौड़े। मसाले ऐड करेंगे तो सबसे पहले हम लाल मिर्च पाउडर, नमक, थोड़ा सा धनिया पाउडर, और थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे इसके ऊपर। ये देखिए हो गए ना बेसिक मसाले इसके ऊपर। मसालों का ही तो पकौड़ों में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अच्छा, बाज़ार वाला कलर देने के लिए हम इसमें रेड फूड कलर डालना है, ऑप्शनल है, आप नहीं डालना चाहते तो आप मत डालिए। अब इसमें हम थोड़ा सा नींबू का रस डाल देंगे, करीबन दो चम्मच नींबू का रस होगा। इससे एक बहुत ही बढ़िया खट्टा सा टेस्ट आएगा। आप नींबू का रस नहीं डालना चाहते तो मत डालिए, इसकी जगह आप दही का यूज़ कर लीजिए, वो भी डाल सकते हैं आप। तो बस इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए कितना अच्छा मिक्स हो गया। अब इसे ढककर दस मिनट के लिए रख देंगे। तब तक तेल गरमा लेते हैं। और जैसे ही तेल गरम हो गया है, एक एक हम मैंने सोयाबीन डाल दिया है फ्राई होने के लिए। तो आप उतने ही डालिए जितनी एक बार में तेल में आ जाए। बस डालिए और थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए। उसके बाद चम्मच से अच्छे से चला दीजिए। इससे क्या होगा कि ये चिपकेंगे नहीं आपस में और बहुत ही अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। तो बस थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़कर मैंने चम्मच से चला दिया है। तो देखिए कितना अच्छा सा रेड कलर आ रहा है, जैसे कि बाज़ार में मिलता है। ये देखिए है ना, बहुत ही अच्छा। बस जैसे ही ये क्रिस्पी हो जाएंगे वैसे ही हम इन्हें निकाल लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे क्रिस्पी हो गए हैं। अब मैं इन्हें निकाल लूँगी ऑयल के बाहर। तो ये देखिए है ना, कितने बढ़िया से टेस्टी से पकौड़े हो गए तैयार। ये देखिए है ना, बढ़िया से रेड रेड से और टेस्टी से करारे से सोया के पकौड़े हो गए तैयार। ये देखिए, तो चलिए चाय चढ़ा लेते हैं। तो मैंने एक कप पानी रखा और उसमें थोड़ी सी मैंने चाय की पत्ती डाल दी है। इसी के साथ मैं इस पे चुटकी भर इलायची का पाउडर डाल दूँगी और एक चम्मच चीनी डाल दूँगी। एक ही कप चाय बना रही हूँ तो बस एक एक चम्मच चीनी डालूँगी। उसके साथ मैं इस पर थोड़ी सी अदरक कद्दूकस करके डाल दूँगी। आप कूट के भी डाल सकते हैं, लेकिन कद्दूकस करने से अदरक का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो जैसे ही पानी में उबाल आ गया है, मैंने इसमें दूध डाल दिया है। अब बस इसे बहुत ही अच्छे से उबल जाने देना है। तो बहुत ही अच्छी चाय लगती है और पकौड़ों के साथ बहुत ही सही जाती है। तो आप पकौड़ों को चाय के साथ खाइए, चटनी के साथ खाइए, लेकिन एक बार बना कर ट्राई कीजिए। अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। तो देखिए बस चाय में उबाल आना शुरू हो गया है। अब थोड़ी देर अच्छे से उबल जाने देते हैं चाय को।
ये देखिए बहुत ही अच्छे से उबल रही है चाय मेरी। बिल्कुल मैंने धीमा कर रखा है आँच को, क्योंकि थोड़ी सी बना रहे हैं तो बार बार ऊपर आ रही थी, गिर जाएगी इससे चाय, मैंने धीमा ही रखा हुआ है। तो ये देखिए चाय हो गई बनकर तैयार। अब चलिए ये पकौड़े मैंने ले लिए, इसके साथ मैं रखती हूँ ये बढ़िया सी इमली की चटनी और अब रखूँगी मैं चाय, जो कि मैंने अभी बनाई हुई है गर्मा गर्म चाय। तो कप रखा और मैं जल्दी से छान लेती हूँ अपनी गर्मा गर्म चाय। ये देखिए टेस्टी सी चाय, और चाय के ऊपर डालूंगी मैं क्या, मलाई। एक बार आप चाय मलाई के साथ पीकर देखिए, बहुत ही अच्छी लगती है। दूध दूध की जो मलाई हम डालते हैं ना, उससे बहुत ही अच्छा इस चाय का टेस्ट आता है। तो ये देखिए तैयार हो गई चाय, चटनी और सोया के ये टेस्टी से करारे से पकौड़े। तो अच्छी लगे लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।